औरंग जेब के बागी बेटे अक्वर को माराठों के राजा शंभाजी के राज्य में रहते हुए 18 महाभीतने को आए उसे शंभाजी ने आश्वासन दिया था कि माराठों और राजपूतों की सहिप्त सेना द्वारा औरंग जेब पर आक्रमन करके अक्वर को दिल्ली एहम आगरा के तक्त पर बिठाया जाएगा किन्तु शंभाजी, जंजीरा के सिंधियों, मैसूर के चिक्कादेवराय तथा गोआ के पुर्तगारियों के हमलों से इतना घिर गया था कि वह अपने राज्य से निकलने के लिए सोची नहीं पाता था इसलिए अक्वर की निराशा दिन पर दिन बढ़ती जाती थी और उसने भारत छोड़कर इरान जाने की योजना बनाई ताकि वह खुली हवा में सांस ले सके यहाँ उसे शंभाजी के राज्य में औरंग जेप के गुप्त चरों के भैसे छिपकर रहना पड़ता था इसलिए इसवी 1682 में अक्वर चुप्चाप अपने साथी राजपूत सैनिकों को लेकर गोवा के लिए रवाना हो गया गोवा के निकट विंगुरला में उसने इरान जाने के लिए एक जहाज के राई पर लिया और उस पर सवार हो गया किन्तु शंभाजी के मंत्री कवी कलश को इस बात का पता लग गया वहवीर दुरगादास को लेकर अक्वर के जहाज पर पहुंचा और उसे समझा बुझा कर जहाज से नीचे उतार लाया अक्वर फिर से इस आशा में भारत में रुकने को तैयार हो गया कि एक दिन मराठों और राजपूतों की सेना की साहता से दिल्ली और आगरा के लाल किलों का स्वामी हो जाएगा शंभाजी निश्चित रूप से औरंग जेब को समाप्त करके अक्वर को नया वादशाह बनाना चाहता था किन्तु शंभाजी अपने शत्रों से ही घिरा रहा यहां तक की एक बार पुर्तकालियों ने शंभाजी को बुरी तरहें से घिर लिया और शंभाजी का बच निकलना कठिन हो गया इस पर शहजादी अक्वर ने दौना पक्षों के बीच मध्धस्त अता करके शंभाजी को छुडवाया इस घटना के बाद फरवरी 1685 तक शहजादा अक्वर शंभाजी की राज्य में इस्थित नत्नागिरी जिले में ठहरा रहा तथा अपनी साहता के लिए कवी कलश को बुलाता रहा किन्तु कवी कलश भी अपने शत्रूँ से इतना उलजा हुआ था कि वह कभी भी अक्वर की साहता के लिए नहीं आ सका कवी कलश इलाबाद का रहने वाला कन्नोजिया ब्रामन था तथा शंभाजी के परिवार का परमपरागत पंडा था उसने ही शिवाजी के निधन के बाद शंभाजी का भव्य राज्जा भी शेक करवाया था और शंभाजी ने उसे कवी कलश की उपादी दे कर अपना मंत्री बना लिया था इस समय शंभाजी के राज्य का सारा भार कवी कलश पर था और शंभाजी हर समय आमोद प्रमोद में डूबा रहता था अकबर यद्दपी शंभाजी के राज्य में किसी अग्याद गाउं में रहता था तथा भी वह अपनी जीवन शहली एक बादशाह की तरहें दिखाने का प्रयास करता था और निकट वरती जंगलों में शिकार खेल कर अपना समय व्यतीत करता था एक दिन शंभाजी अकबर से मिलने के लिए आया उस समय वीर दुरगादास राठोड भी अकबर के पास ही था शंभाजी ने अकबर को आश्वासन दिया कि वह थोड़ा इंतजार और करे जैसे ही परस्तिया अनुकूल होंगी औरंगजेब के विरुद्ध कारिवाई की जाएगी किन्तु शंभाजी की और से कुछ नहीं किया गया यहां तक कि औरंगजेब स्वयम अपने तीन शहजादों आजम, मुज्जम और कामबक्ष को लेकर अकबर तथा शंभाजी को पकड़ने या मार डालने के लिए डखिन में आ पहुँचा औरंगजेब स्वयम तो अपनी पुरानी राजदानी औरंगाबाद में आकर ठहर गया तथा अपने सेना पतियों को मराठों पर आकर्मन करने के लिए भेजा उसने शहजादी आजम को आदिल शाही राज्य पर हमला करने के लिए भेजा आजम ने अपनी सेना लेकर धरूर पर धवा बोला इस दौरान उसने अपनी बेगम जहांजेब बानू को सैनिक शिविर में ही छोड़ दिया तथा बूंदी के राब अनिरुद्द सिंग हाडा को जहांजेब बानू की रक्षा पर न्युक्त किया दर्शकों को इस्मरण होगा कि बेगम जहांजेब बानू मरहूम शहजादे दाराशिकोह की पुत्री थी तथा अपने चाचा औरंग जेब की बड़ी लाड़ली थी मोगलों के इतिहास में इसे जानी बेगम कहा जाता था फ्रेंच इतिहासकार निकोलस मनूची ने लिखा है कि जानी बेगम अपने पिता की तरह बुद्धिमान दायालू तथा बहुत सुन्दर थी जब मराठों को ग्यात हुआ कि शहजादा आजम शाह अपनी सेना को लेकर धरूर पर आक्रमन करने के लिए गया है तो उन्होंने मुगलों के डेरे लूटने के लिए शाह आजम के शिविर पर हमला बोला जब बेगम जहांजेब बानू को ग्यात हुआ कि उनके शिविर को मराठों ने घिर लिया है तो उसने राव अनिरुद्ध सिंग हाडा को अपने डेरे में बलाया तथा उससे फार्सी भाषा में बड़े भावपूर्ण शब्दों में कहा शर में चक्ताईया या राजपूत या एकस्त अर्थात राजपूतों के लिए चकताईयों अर्थात मुगलों की मानप्रतिष्ठा उनकी अपनी ही है मैं तुमें अपना वेटा बनाती हूँ तुम मेरे साथ ही रहना और मेरा ध्यान रखना जानी बेगम द्वारा कहे गए इन शब्दों का आशे यह था कि जब मैं मराठों से युद्ध करूँ तो तुम मेरे साथ रहना तथा यदि हम हारने लगें तो तुम मराठों को कुछ देर के लिए रोकना ताकि मैं अपने पेट में तलवार भोग कर देह छोड सकूँ और मर आठों को बेगम के हाथी तक नहीं पहुंचने दिया बेगम भी पूरे समय तक रंट शेत्र में ठिकी रही और अपने भालों से मराठा वीरों का सामना करती रही अंत में अनिरुद्ध सिंग की मोर्चाबंदी और बहदुरी काम आई तथा मराठी वहां से भाग गए जहा औरंग जेब ने दारा शिकोह का सिर कटवा दिया जानी बेगम का पती आजम शाह इसवी 1707 में तीन महीनों के लिए मुगलों का बादशा हुआ किन्तु उसके बादशा बनने से दो साल पहले ही इसवी 1705 में जानी बेगम की अकसमात मृत्ति हो गई इस प्रकार जानी औरंगाबाद में आकर बैठ गया तो शहजादा अकवर समझ गया कि मराठे और राजपूत चाहे कितने ही वीर क्यों नहों वे अकवर को उसके बलशाली पिता औरंग जेब के हाथों में पढ़ने से बचा नहीं पाएंगे इसलिए सितंबर 1686 में अकवर चुप चाप इरा अकवर का पहला विवाह अपने ताूदारा शिकोह के सबसे बड़े पुत्र सुलेमान शिकोह की सबसे बड़ी पुत्री सलीमा वानू बेगम से हुआ था जिसके पेट से नेकुसियर नामक पुत्र का जन्म हुआ था जब अक्वर इरान भागा तो इसके दोनों पुत्र तथा दोनों पुत्रियां भारत में ही छूट गए जिन मेंसे एक पुत्र तथा एक पुत्री मुगल हरम में थे और दूसरा पुत्र तथा दूसरी पुत्री दखिन में थे इन दौनों को राजपूतों ने पाल पोस कर बढ़ा किया आरंग जेव के हरम में पल रहा नेकु सियर इस समय केवल 9 साल का था आगे चलकर इसवी 1719 में कुछ महीनों के लिए नेकु सियर मोगलों के तक्त पर बैठने में सभल हुआ इसका इतिहास हम अपने पिछले एपिसोड में बता चुके हैं जब अकबर इरान पहुँच गया तो इरान के शाह ने अकबर से कहा कि वहनित्य प्रति दिन अल्लाह से प्रार्थना किया करे कि उसका पिता मर जाए ताकि अकबर को एक दिन मोगलों का बादशाह बनने का आउसर मिल सके इस पर शहजादी अकबर ने इरान के शाह से कहा कि देखते हैं पहले कौन मरता है मैं या मेरा पिता अंत में 2776 में शहजादी अकबर की मरत्य हो गई जबकि उसका पिता औरंग जेब 27707 में रत्य को प्राप्त हुआ अगली कड़ी में देखिए औरंग जेब ने शहजादे के बाल और नाखून काटने पर रोक लगा दी